तो दोस्तों यहाँ एक सोचने वाली बात है कि क्या स्टोरेज टाइप अलग होने से और रैम वेरिएंट अलग होने से डिवाइस की परफॉर्मेंस पर फ़र्क पड़ सकता है, क्योंकि oppo A3x और oppo A3 Pro में आपको सेम प्रोसेसर मिलता है, सेम ऑपरेटिंग सिस्टम पर दोनों रन करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि दोनों डिवाइसेस पर लगभग कैसी परफॉर्मेंस आपको मिलने वाली है। तो शुरुआत करते हैं रीस्टार्ट टेस्ट से, और जब तक दोनों डिवाइस होते हैं रिबूट में आपको बता दूं कि दोनों डिवाइसेस में आपको मिलता है डायमेंसिटी का six three double zero processor. Oppo A3x में आपको मिलता है E M M C five point one storage type, A three Pro में आपको मिलता है U F S two point two. इसके अलावा A3x का यूज किया गया है यहाँ पर चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी वाला वर्जन, वहीं A3 Pro का यूज किया गया है eight G B RAM one twenty eight G B internal memory वाला वर्जन। और यहाँ पर रीस्टार्ट टेस्ट की बात करें तो A3 Pro पहले रीस्टार्ट हुआ as compare to A3x। आगे और भी बहुत कुछ देखेंगे इस Speed Test में। सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही डिवाइसेस के AnTuTu Benchmark scores की। तो दोस्तों AnTuTu Benchmark scores में चीज़ें थोड़ी सी उल्टी हैं। A3 Pro का स्कोर कम है oppo A3x से, थोड़ा सा चौंकाने वाले रिजल्ट हैं यहाँ पर। सबसे पहले अगर CPU scores की बात करें तो वो दोनों का सेम है, एक लाख छियालीस हज़ार और एक लाख सैंतालीस हज़ार, यहाँ कोई भी डिफरेंस नहीं है। यानी कि अगर इस वीडियो को देखें तो कॉमन यूज़ में दोनों डिवाइसेस लगभग सेम है और परफॉर्मेंस यहाँ पर दोनों की लगभग सेम ही नज़र आती है। ये दोनों ही डिवाइसेस के AnTuTu Benchmark test में ही यूआई वाले पार्ट में रिकॉर्ड किया गया एक वीडियो है और दोनों पर ही स्क्रोलिंग काफ़ी स्मूथ होती है। वीडियो में अगर डिस्प्ले के रिफ्रेश रेट की बात करें तो वो दोनों का ही वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है, तो वीडियो में कोई खास लैग या इशू देखने को नहीं मिलता, और अगर इशू देखने को मिलता है तो वो दोनों में लगभग सेम ही है। अब बात करते हैं जीपीयू स्कोर की, तो इसकी वजह से यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिला है टोटल में। तो A3 Pro का स्कोर है ज़ीरो, A3x का स्कोर है लगभग पिचासी हज़ार के आसपास। अब ये डिफरेंस देखने को मिला है रैम वेरिएंट की वजह से। A3 Pro का यूज किया गया है एट जी बी रैम वाला वेरिएंट, इसीलिए वहाँ पर AnTuTu three D का स्टैंडर्ड वर्जन सपोर्ट करता है, यानी कि स्टैंडर्ड वर्जन रन होता है, जो कि A3 Pro के प्रोसेसर के हिसाब से सफिशिएंट नहीं है, यानी कि A3 Pro उससे सपोर्ट नहीं करता है। और दोनों डिवाइसेस के अगर इस थ्री डी वीडियो को देखेंगे तो A3 Pro पर बहुत ज़्यादा इश्यू और लैग देखने को मिलते हैं। अब क्योंकि थ्री डी वीडियो सपोर्ट नहीं करता है A3 Pro पर, इसीलिए वहाँ पर स्कोर जीरो रहा है, जबकि AnTuTu Benchmark का थ्री डी का लाइट वर्जन A3x पर सपोर्ट करता है, क्योंकि यहाँ पर यूज किया गया है फोर जी बी रैम वाला वेरिएंट, और यहाँ जो आपको स्कोर्स मिले हैं वो इसके रैम वेरिएंट और सी पी यू के हिसाब से एकदम सही हैं। इसके बाद बात करते हैं मेमोरी स्कोर्स की, तो A3x का स्कोर लगभग अठहत्तर हज़ार के आसपास, A3 Pro का स्कोर लगभग एक लाख के आसपास। इसके अलावा डिवाइस की रीड एंड राइट स्पीड भी बहुत ज़्यादा है A3 Pro की as compare to A3x, और यही डिफरेंस आपको देखने को मिलता है ई एम एम सी और U F S two point two के बीच।
अब यहाँ पर AnTuTu Benchmark scores की बात बहुत हो चुकी है, थोड़ा सा बात करते हैं कि प्रैक्टिकली दोनों डिवाइसेस कैसा परफॉर्म करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये कुछ एप्लीकेशंस लॉन्च करके देखे हैं और अभी तक इस एप्लीकेशन को भी मिला के सारे के सारे एप्लीकेशन A3 Pro पर जल्दी लोड होते हैं as compare to Oppo A3x। और यहाँ ये कैमरे का एप्लीकेशन भी A3 Pro पर जल्दी लोड हुआ, कैलकुलेटर में कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिला। आगे बढ़ते हैं कंपास की तरफ, तो ये भी A3 Pro पर जल्दी लोड हुआ। तो यहाँ पर ये जो आप डिफरेंस देख रहे हो ये थोड़ा सा रैम की वजह से भी है, लेकिन जो मेन डिफरेंस है वो है स्टोरेज टाइप की वजह से, क्योंकि A3 Pro में आपको मिलता है U F S two point two, A3x आता है E M M C five point one के साथ। और यहाँ पर अगर आप इस गेम को देखोगे कैंडी क्रश को, तो ये भी A3 Pro पर जल्दी लोड हुआ as compare to Oppo A3x। Again ये भी एक गेम है, थोड़ा सा हैवी गेम है, और इसे देखते हैं कि ये पहले किस पर लोड होता है, तो क्योंकि रिस्पॉन्स टाइम A3 Pro का बहुत बेहतर है और गेम भी पहले A3 Pro पर लोड हुआ as compare to Oppo A3x। यहाँ ये एक और गेम ट्राई करते हैं, देखते हैं कि ये गेम पहले किस पर लोड होता है। थोड़ा सा हैवी गेम है और यहाँ पर ये गेम भी पहले A3 Pro पर जल्दी लोड हुआ as compare to Oppo A3x, यानी कि प्रैक्टिकली भी दोनों डिवाइसेस की परफॉर्मेंस में बिल्कुल फ़र्क देखने को मिलेगा। अब AnTuTu Benchmark scores तो हमको एकदम क्लियर मिले नहीं, यहाँ पर real time gaming performance test करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं A3x की। तो A3x पर जब मैंने ये गेम मीडियम ग्राफिक्स सेटिंग्स पर रन किया तो काफ़ी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिली। हालांकि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लैग देखने को ना मिला हो, बीच बीच में थोड़ा बहुत इश्यू भी देखने को मिला, बट मैं यही कहूँगा कि Oppo A3x पर मीडियम ग्राफिक्स तक के गेम्स आप रन कर सकते हो। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ और बता दूँ कि पबजी या फिर कहीं BGMI जैसे गेम अगर आप खेलते हो तो वहाँ पर बीच में आपको इशू देखने को मिल सकते हैं। सुपर स्मूथ तरीके से तो आप A3x पर ये गेम्स रन नहीं कर सकते, क्योंकि जब मैंने ये गेम हाई ग्राफिक्स सेटिंग्स पर रन किया Oppo A3x पर तो बहुत ज़्यादा इशू देखने को मिले, मतलब इतने ज़्यादा इशू देखने को मिले कि गेम अनप्लेबल था, कंट्रोल्स बिल्कुल भी ठीक से वर्क नहीं कर सकते, ग्राफिक्स काफ़ी कमाल के देखने को मिले, बट गेम आप हाई ग्राफिक्स पर A3x पर प्ले नहीं कर सकते। कुछ यही परफॉर्मेंस A3 Pro पर भी देखने को मिली, यानी कि मीडियम ग्राफिक्स पर नहीं, मैं यहाँ पर डायरेक्ट आपको हाई ग्राफिक्स पर गेम्स प्ले करके दिखाता हूँ। मीडियम ग्राफिक्स पर ये गेम यहाँ भी काफ़ी स्मूथ रन हुआ, किसी तरह का कोई इशू देखने को नहीं मिला और नो डाउट यहाँ पर एट जी बी रैम का बेनिफिट देखने को मिलता है। मीडियम ग्राफिक्स पर तो ये गेम A3 Pro पर आप स्मूथली रन कर सकते हो बिना किसी इशू के, बिना किसी लैग के, लेकिन हाई ग्राफिक्स पर यहाँ भी इशू देखने को मिलती हैं। लेकिन फिर भी अगर दोनों को कंपेयर करें A3x और A3 Pro को, तो मीडियम ग्राफिक्स में भी और हाई ग्राफिक्स में भी एट जी बी रैम होने की वजह से आपको A3x के कंपेरिजन में थोड़ी सी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी A3 Pro पर।
अब बात करते हैं Multitasking परफॉर्मेंस की। तो जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, A3x का यहाँ पर यूज किया गया चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी वाला वर्जन, A3 Pro का आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी वाला वर्जन। और कई सारी एप्लीकेशंस यहाँ बैकग्राउंड पर रन हो रहे हैं। थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मोड में है वीडियो, और जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो सारे के सारे एप्लीकेशन वन बाई वन जब मैं ट्राई कर रहा हूँ तो A3x पर एप्लीकेशंस रिस्टार्ट हो रहे हैं, जबकि A3 Pro के बैकग्राउंड पर ये बने हुए हैं। यानी कि एट जी बी रैम का बेनिफिट आपको नो डाउट यहाँ पर देखने को मिलेगा Multitasking परफॉर्मेंस के लिए। कुछ हैवी एप्लीकेशन जैसे कि कैंडी क्रश और बाकी की अगर गेम्स की बात करें, थोड़े से हैवी गेम्स की, तो वो भी A3 Pro के बैकग्राउंड पर बने रहते हैं, जबकि A3x के बैकग्राउंड से ये क्लोज हो जाते हैं। तो Multitasking में A3 Pro A3x से बेहतर है।